Hello friends, welcome back to STUDYKAR. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज हम डिस्कस करेंगे 15 दिसंबर 2021 से related most important current affairs. तो दोस्तों, आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, ये लेक्चर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अंत में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। डिस्कस करते हैं आज के लेक्चर को, और डिस्कस करने से पहले आपको बता दें कि अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। हाल ही में किसे Time person of the year 2021 का अवार्ड दिया गया है? आंसर होगा इसका एलन मस्क। दोस्तों, टेस्ला और स्पेस एक्स कंपनी के प्रमुख हैं कौन? एलन मस्क। तो उन्हें टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर 2021 घोषित किया है। दोस्तों, टाइम का जो पर्सन ऑफ द ईयर का टाइटल है या खिताब है, उसे दुनिया भर में किसी व्यक्ति या संस्थान के प्रभावशाली होने का परिचायक माना जाता है। इसका अर्थ ये हुआ कि अगर किसी भी व्यक्ति या किसी भी संस्थान को पर्सन ऑफ द ईयर का अवार्ड मिलता है टाइम मैगजीन के द्वारा, तो इसका अर्थ ये होता है कि वह व्यक्ति या वह संस्थान साल भर में बहुत ही प्रभावशाली रहा है। टाइम मैगजीन ने इसकी शुरुआत की थी साल 1927 से। दोस्तों, 2020 में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन और वहां के उपराष्ट्रपति हैं कमला हैरिस, तो उनको संयुक्त रूप से पर्सन ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया था। तो दोस्तों, याद रखिएगा कि 2021 का जो Time person of the year का अवार्ड है ये दिया गया है एलन मस्क को, और 2020 का दिया गया था अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन और उपराष्ट्रपति कमला हैरिस को। टाइम की बात आई है तो टाइम के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। टाइम एक अंग्रेजी पत्रिका है और यह एक समाचार पत्रिका है साप्ताहिक, यानी ये वीकली समाचार पत्रिका है, जिसका प्रकाशन होता है न्यूयॉर्क शहर से। और न्यूयॉर्क शहर आपको याद है कहाँ है? अमेरिका में है। दोस्तों, टाइम मैगजीन की स्थापना 1923 में हुई थी। अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस यानी नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे कब मनाया जाता है? आंसर इसका 14 दिसंबर को। दोस्तों, हर साल 14 दिसंबर को भारत में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस ऊर्जा दक्षता ब्यूरो यानी बीईई के द्वारा आयोजित किया जाता है। दोस्तों, इसका उद्देश्य है ऊर्जा दक्षता और संरक्षण में भारत की उपलब्धियों को प्रदर्शित करना। भारत में ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 को ब्यूरो ऑफ एनर्जी इफिशियंसी यानी बीईई के द्वारा लागू किया गया था। बात आई है दोस्तों ऊर्जा की, तो अब हम ऊर्जा मंत्री की भी बात कर लेते हैं। तो भारत के मिनिस्टर ऑफ पावर यानी ऊर्जा मंत्री कौन है? राजकुमार सिंह। कौन है दोस्तों? राजकुमार सिंह। अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, भारत कितने साल के लिए फिर से अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन परिषद में चुना गया है?
तो इसका आंसर होगा दोस्तों दो साल के लिए। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन परिषद अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का एक कार्यकारी अंग है और संगठन के काम की निगरानी के लिए जिम्मेदार है। यानी दोस्तों जो अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन परिषद होती है, यह अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन के काम की निगरानी के लिए जिम्मेदार होती है। बात आई है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन की, तो इसके बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। इसका मुख्यालय है लंदन यूनाइटेड किंगडम में और इसका संस्थापक कौन है? संयुक्त राष्ट्र। यानी दोस्तों जो अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन है, इसकी स्थापना किसने की थी? संयुक्त राष्ट्र यानी यूनाइटेड नेशन ने की थी। और इसकी स्थापना कब की गई थी? 17 मार्च 1948 को। कहाँ की गई थी? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। अगला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, उत्तराखंड विधानसभा के किस पूर्व अध्यक्ष और आठ बार के विधायक का 75 साल की उम्र में निधन हो गया है? तो उनका नाम है दोस्तों हरवंश कपूर। क्या नाम है दोस्तों? याद रखिएगा, हरवंश कपूर। उत्तराखंड के पूर्व विधानसभा अध्यक्ष, कैबिनेट मंत्री और आठ बार के विधायक रहे हरवंश कपूर का हाल ही में 75 साल की उम्र में निधन हो गया है। दोस्तों हरवंश कपूर ने 2017 में हुए विधानसभा चुनाव में जीत दर्ज की थी। वे लगातार आठ बार कैंट विधानसभा सीट से विधायक रहे हैं। उन्हें 2007 में उत्तराखंड विधानसभा का अध्यक्ष भी चुना गया था। दोस्तों उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून है। गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह है। चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी। दोस्तों यहाँ पर विधानसभा अध्यक्ष की बात आई थी, तो अभी वर्तमान में जो विधानसभा अध्यक्ष हैं उत्तराखंड के, उनका नाम है प्रेमचंद्र अग्रवाल। क्या नाम है दोस्तों? प्रेमचंद्र अग्रवाल। अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं, नवंबर 2021 माह का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी यानी प्लेयर ऑफ द मंथ किसे चुना गया है? दोस्तों यहाँ पर बात प्लेयर ऑफ द मंथ की आई है, तो ये आईसीसी क्रिकेट की बात कर रहे हैं, यानी आईसीसी के द्वारा जो क्रिकेट में प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड दिया जाता है उसकी बात हो रही है। आंसर होगा इसका डेविड वार्नर। क्या नाम है दोस्तों? डेविड वार्नर, जो कि ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेट प्लेयर हैं। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया को पहली बार टी ट्वेंटी चैंपियन बनाने में अहम भूमिका निभाने वाले विस्फोटक सलामी बल्लेबाज हैं कौन? David Warner. तो इनको आईसीसी ने नवंबर महीने का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना है। दोस्तों अगर हम बात करें वुमेन वर्ग की, तो यह सम्मान वेस्टइंडीज के ऑलराउंडर हीली मैथ्यूज को मिला है। यानी दोस्तों अगर हम मेल की बात करें तो ये डेविड वार्नर को मिला है और फीमेल की बात करें तो वेस्टइंडीज के ऑलराउंडर हीली मैथ्यूज को मिला है। नवंबर माह की बात कर रहे हैं दोस्तों। डेविड वार्नर की दमदार बल्लेबाजी की बदौलत ऑस्ट्रेलिया ने पिछले महीने ही पहली बार टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब न्यूजीलैंड को हरा करके जीता है।
दोस्तों, अब हम बात करते हैं प्लेयर ऑफ द मंथ की। तो जनवरी से डिस्कस करते हैं हम नवंबर तक के। तो पहला जो टी ट्वेंटी, सॉरी, आईसीसी के द्वारा जो प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड दिया गया था वो दिया गया था ऋषभ पंत को जनवरी माह के लिए। फरवरी के लिए दिया गया था रविचंद्रन अश्विन को। मार्च के लिए दिया गया था भुवनेश्वर कुमार को और अप्रैल के लिए दिया गया था बाबर आजम को, जो कि पाकिस्तान के प्लेयर हैं दोस्तों। फिर मई के लिए दिया गया था मुशफिकुर रहीम को, जो कि बांग्लादेश के हैं, बांग्लादेश के हैं। और जून में दिया गया था डेहन कॉनवे को और जुलाई में दिया गया था साकिब अल हसन को। साकिब अल हसन भी बांग्लादेश के खिलाड़ी हैं दोस्तों। जो रूट, जो रूट की बात करें तो इन्हें अगस्त महीने का प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड दिया गया था और संदीप लामिछाने इन्हें सितंबर माह का प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड दिया गया था और आसिफ अली को अक्टूबर माह का प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड दिया गया था। और नवंबर की बात करें तो ये किसे दिया गया है? डेविड वार्नर को। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस भारतीय गणितज्ञ को रामानुजन पुरस्कार 2021 मिला है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आंसर है इसका नीना गुप्ता को, यानी नीना गुप्ता को रामानुजन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। दोस्तों, नीना गुप्ता को बीजगणितीय ज्यामिति और कम्यूटेटिव बीजगणित में उनके उत्कृष्ट कार्य के लिए विकासशील देशों के युवा गणितज्ञ के रूप में यह अवार्ड मिला है। दोस्तों, यह अवार्ड भारत सरकार के department of science and technology और इंटरनेशनल मैथमेटिकल यूनियन की तरफ से संयुक्त रूप से दिया जाता है। दोस्तों, नीना गुप्ता भारतीय सांख्यिकी संस्थान यानी आईएसआई कोलकाता में गणितज्ञ की यानी गणितज्ञ की गणित की प्रोफेसर हैं। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस यानी इंटरनेशनल माउंटेन डे कब मनाया जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। आंसर है इसका 11 दिसंबर को। दोस्तों, इस दिवस के मौके पर पर्वतों के महत्व के बारे में लोगों को जागरूक किया जाता है और इस दिन का उद्देश्य पहाड़ों में सतत डेवलपमेंट को प्रोत्साहित करना होता है। यूनाइटेड नेशन की बात करें तो यूनाइटेड नेशन ने साल 2002 में इस दिवस को घोषित किया था। पहाड़ों में सतत विकास को प्रोत्साहित करने के लिए यूनाइटेड नेशन ने साल 2003 में इस दिवस की स्थापना की थी। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस 2021 की थीम क्या है? सस्टेनेबल माउंटेन टूरिज्म। क्या है दोस्तों? Sustainable mountain tourism. तो याद रखिएगा कि जो इंटरनेशनल माउंटेन डे है इसको यूनाइटेड नेशन ने घोषित कब किया था? 2002 में, और 2003 में इसकी स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में सरयू नहर नेशनल प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है? आंसर है इसका उत्तर प्रदेश। दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने उत्तर प्रदेश के बलरामपुर में इसका उद्घाटन किया है और इस प्रोजेक्ट की लागत कितनी है तो ध्यान से सुनिएगा, नौ हजार आठ सौ दो दशमलव छह आठ करोड़ रुपए इसकी लागत है। दोस्तों, प्रोजेक्ट के तहत 6590 किलोमीटर लंबी और 900 नहरों का निर्माण किया जाएगा। कितनी नहरों का निर्माण किया जाएगा? 900 नहरों का निर्माण किया जाएगा। दोस्तों, इस प्रोजेक्ट में पाँच नदियों को जोड़ने का काम किया जाएगा और ये नदियाँ कौन कौन सी हैं? घाघरा, सरयू, राप्ती, बाणगंगा और रोहिणी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के नौ जिलों को इसका लाभ मिलेगा। बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, गोंडा, सिद्धार्थनगर, बस्ती, संत कबीर नगर, गोरखपुर और महाराजगंज। तो ये नौ ज़िले लाभान्वित होंगे उत्तर प्रदेश के किस प्रोजेक्ट से? तो सरयू नहर नेशनल प्रोजेक्ट से। दोस्तों, ये थे आज के currentaffairs. अब हम कुछ जीके से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, तो उनको भी आप ध्यान से सुनिएगा। पहला क्वेश्चन है, कैंसर के उपचार में प्रयुक्त कौन सी उत्कृष्ट गैस होती है? आंसर इसका रेडान, यानी कैंसर के उपचार में रेडान गैस का उपयोग किया जाता है। मोनोजाइट बालू में कौन सा खनिज पाया जाता है? आंसर इसका थोरियम। शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? आंसर इसका थायराइड। संसार का विशालतम स्तनधारी कौन है? आंसर इसका दोस्तों व्हेल मछली। ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? तो लैंड स्टीनर ने ब्लड ग्रुप की खोज की थी। एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क कौन सा है? तो आंसर होगा इसका बॉक्साइड। दोस्तों, पहला कृत्रिम उपग्रह कौन सा था? तो आंसर है इसका स्पुतनिक फर्स्ट, जो कि रसिया के द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, किस उपकरण द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट किया जाता है? आंसर इसका डायनेमो। दोस्तों, अब हम वो क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन है, टेस्ला और स्पेस एक्स के प्रमुख कौन हैं? दूसरा क्वेश्चन है, टाइम मैगजीन की स्थापना कब की गई थी? तीसरा क्वेश्चन है, वर्तमान में ऊर्जा मंत्री कौन है? चौथा क्वेश्चन है, उत्तराखंड विधानसभा के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? और पांचवा क्वेश्चन है, डेविड वार्नर किस देश के क्रिकेट खिलाड़ी हैं? तो इन सभी प्रश्नों के जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। दोस्तों, आप STUDYKar को खबरी ऐप पर फॉलो कर लीजिएगा, जहाँ पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाएँगे। इसके अलावा आपको मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का ऑडियो कोर्स भी मिल जाएगा बहुत ही कम कीमत पर। आप हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप नंबर है छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह। दोस्तों, राजा गुप्ता को आप अनअकैडमी पर फॉलो कर लीजिएगा, जहाँ पर आप उनकी स्पेशल क्लासेस, लाइव क्लासेस देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप फ्री क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक रेफरल कोड यूज करना होगा और वो रेफरल कोड है हमारा राजा नंबर वन। क्या है दोस्तों? राजा नंबर वन। दिसंबर माह में कुछ बैच स्टार्ट किए गए हैं, तो उनको भी आप ज्वाइन करिएगा। अगर आप वो बैच ज्वाइन करना चाहते हैं अनअकैडमी पर, तो उसके लिए आपको एक रेफरल कोड जरूर याद रखना है। क्या है रेफरल कोड? राजा नंबर वन। फ्री क्लास के लिए भी याद रखिएगा, क्या आपको रेफरल कोड यूज करना है, राजा नंबर वन। यानी दोस्तों, अगर आप अनअकैडमी पर कोई भी फ्री क्लास ज्वाइन करते हैं तो उसके लिए आपको रेफरल कोड यूज क्या करना है, राजा नंबर वन।
अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा जिससे STUDYKar को सपोर्ट मिल सके और आप दोस्तों की मदद कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।